Python सीरीज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इमोजीज को प्रिंट करना सिखाऊंगा, जो हम लोग फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, Twitter, बहुत सारी चीजें आजकल सोशल मीडिया के दुनिया भर के प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं और अलग-अलग कीबोर्ड्स आपको वो प्रोवाइड करते हैं, जिसके जरिए आप बड़े ही आराम से इमोजीज को सेंड कर सकते हो। कईयों में ये कीबोर्ड के जरिए होता है, कईयों में website के ऊपर या एप्लीकेशन के ऊपर इनबिल्ट ये फीचर बनाया गया होता है, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर जो कि हमारा Python का इलेवेंथ वीडियो है, उसके अंदर मैं आपको इमोजीज को प्रिंट करना सिखाऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देखें, यहाँ पे Python की सीरीज, सीएसएस, जावास्क्रिप्ट को यूज करके गेम डेवलपमेंट, व्हाट्सएप की तरह चैट एप्लीकेशन डेवलपमेंट और गूगल की तरह सर्च इंजन website मैंने आपको बना के दिखाया है, जो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट साबित हो सकते हैं। यहां पे मैंने ओपन कर रखा है विजुअल स्टूडियो कोड और emoji डॉट पी वाई नेम से डेस्कटॉप पे एक फाइल क्रिएट कर रखा है। अब ये हो सकता है कि कई लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स आए यहाँ पे इस कोड को करने के दौरान, तो कुछ सॉल्यूशंस मैं आपको दूंगा, हो सकता है वो काम कर जाए, ठीक है। अब सबसे पहला काम आपको ये करना है इमोजीज को प्रिंट करने के लिए। देखिए Python जो है वो यूनिकोड पे काम करता है। अब वो क्या डिटेल्स हैं ये मैं आपको अगले दो या तीन लेक्चर्स के अंदर बताऊंगा, जब हम इसके थोड़े बहुत थ्योरी को समझेंगे, ठीक है। और आप गूगल पे जाए, सिंपली यहां पे टाइप करें इमोजी यूनिकोड। होप सो आपको स्पेलिंग दिख रहा होगा, मैं जूम कर देता हूं। तो आपको गूगल पे जाकर के ये टाइप करना है और जो पहला लिंक आएगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। आप रीडायरेक्ट हो जाओगे इस website के ऊपर, ठीक है। और यहां पे आपको दुनिया भर के इमोजीज देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर आपको क्या करना है, सिंपली हमें ब्राउजर के ऊपर काम करना है। यहां पे आपको उसका कोड देखने को मिलेगा। अगर मैं जूम कर दूं तो आप कोड को बेटर देख पाओगे। तो यहां पे मैंने सफिशिएंट अमाउंट ऑफ जूम कर दिया है ताकि आपको इसका यूनिकोड जो है ना वो सही तरीके से शो हो जाए। अब यहां पे आपके सामने आप चेक कर सकते हो कोड आ रहा है। आप सिंपली इसको यहां से कॉपी करना है आपको। देख लो मैं नॉर्मल कॉपी कर रहा हूं, मैं कॉपी लिंक नहीं कर रहा हूं, ठीक है। और यहां पे आने के बाद आपको लिखना है प्रिंट, और प्रिंट में आपको डबल कोट लगा करके अपने इस कोड को पेस्ट करना है। अब क्योंकि ये एक यूनिकोड है और हमें Python पे डील करना है जो कि हेक्साडेसिमल वैल्यूज होनी चाहिए, तो उसके लिए हमें कुछ मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे। अगर आप सोचोगे आप डायरेक्टली इसको रन कर लोगे तो नॉट पॉसिबल, ये आपको कुछ एरर जनरेट करके देगा। मैं फिर भी आपको दिखा देता हूं यहां पे। तो यहां पे मैंने क्या किया, सिंपली यहां पे आपको सीडी डेस्कटॉप वगैरह लिखने के बाद मैं इस फाइल को रन करके दिखाता हूं, emoji डॉट पी वाई। तो मैंने यहां पे टाइप किया Python emoji डॉट पी वाई, तो ये आपको एज इट इज वो वैल्यू देगा जो कि मुझे नहीं चाहिए। मुझे इसको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है अकॉर्डिंग टू यूनिकोड। तो यहां पे आपको तीन जीरो लगा देने हैं और यहां पे आपको एक स्लैश लगा देना है।
जैसे ही आप ये करोगे इसका कलर रेड हो जाएगा और अब अगर आप अपने फाइल को रन करोगे तो आपको एक इमोजी देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क भी है, हो सकता है आपके केस में बॉक्स बन के आए, ये शायद कुछ इनका लेटेस्ट अपडेट है जिसके कारण कोड शायद चेंज हुआ हो। तो इन फ्यूचर जैसे ही मुझे मालूम पड़ेगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। फिलहाल के लिए आप इसको इग्नोर करें और सिर्फ इमोजी के ऊपर ध्यान दें कि आपका इमोजी जो है वो प्रिंट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे इमोजीज हैं अलग-अलग, सिंपली आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आए और यहाँ पे मैं दूसरे इमोजी को यहाँ पे सिंपली मैं प्रिंट करके आपको दिखा देता हूं। प्लस की जगह पे आपको तीन जीरो अप्लाई करना है और यहाँ पे एक स्लैश लगा करके आपको सेव कर लेना है। सेव किया, यहाँ पे आया, अपने पेज को रिफ्रेश किया, सीधे आपके सामने वो इमोजी लिख करके आ जाएगा और बन के आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो और देख लेते हैं, एक और इमोजी देख लेते हैं। मैंने इसको कॉपी किया और कॉपी करने के बाद यहां पे आता हूं और प्रिंट करता हूं, ठीक है। मैंने इसको पेस्ट किया और यहां पे तीन जीरो लगा दिए और स्लैश दबा के सेव किया और यहां पे आकर के अगेन रन किया तो वो इमोजी भी मेरे सामने प्रिंट हो चुका है, ठीक है। अब स्क्रीन छोटा है इसलिए मैं मालूम नहीं पड़ रहा, लेकिन अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये रहा वो, सी दिस, ठीक है। क्योंकि मैंने बहुत ओवर जूम किया हुआ है तो ऊपर नीचे वो अरेंज हो रहे हैं। ना आपके केस में हो सकता है ये रन ना करे, सारे इमोजी एक तरीके के ही दिखाई दे, या फिर आप इमोजी लगा कुछ रहे हो, प्रिंट कुछ कर रहा है वो, तो उसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको। विजुअल स्टूडियो कोड में जो हमने स्टार्टिंग में सीखा था, यहाँ पे कुछ एक्सटेंशंस होते हैं, तो आपको उस एक्सटेंशन में चले जाना है। एक्सटेंशन में जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है विजुअल कोड इमोजी या फिर आइकन्स, ठीक है। तो यहां पे आपको मिलेगा, नॉट दिस वन, आपको लिखना है यहां पे आइकन्स, ठीक है। जैसे ही आप आइकन लिखोगे वीएस कोड आइकन्स आएगा आपके सामने, तो मैं भी वही कर लेता हूं, वीएस कोड आइकन्स, ठीक है। ये करने के बाद जो आपको पहला मिलता है वीएस कोड आइकन्स टीम, जो कि ऑफिशियल है, आपको उसके ऊपर चले जाना है और यहां से आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्टली हो सकता है ये ना चले, फिर भी आपको कुछ खास देखने को ना मिले। मैं ये रेकमेंड करूंगा अगर आपको रीलोड का एक बटन मिलता है तो आप रीलोड करें यहां पे, वरना आप वीएस कोड को, विजुअल स्टूडियो कोड को कट करें एक बार और दोबारा ओपन करें। जैसे ही आप ये काम करोगे ना, सेटिंग्स आपकी और जो आपका ये एक्सटेंशन है उसको वो सही तरीके से लोड कर लेगा और जो भी आपका पिछला कोड रहेगा उसको सही तरीके से वो शो करके इंप्लीमेंट करके दिखाएगा, ठीक है। और अगर आपने कोड नहीं किया है, डायरेक्टली पहले एक्सटेंशन लगा रहे हो, तो भी एक बार एक्सटेंशन इंस्टॉल होने के बाद कट करके ओपन कर लेना, ताकि ये इमोजीज को सही तरीके से आपको शो करके दिखा दे।
हम यूज कर सकते हैं इसका, बहुत जगह पे यूज कर सकते हैं। आने वाले टाइम पे मैं आपको गेम डेवलपमेंट या कहीं ना कहीं इसको बना के जरूर दिखाऊंगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आ चुका होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें और कमेंट करके अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को और प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेक करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.